Hello everyone, success to sociology पर आप सभी का स्वागत है। अगर आप इस चैनल से नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और लोगों तक इस चैनल को शेयर कर दीजिए। तो ये Sociology का PRACTICE SET है। Sociology से संबंधित कोई भी एग्ज़ाम हो, सबके लिए ये क्लास इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देर न करते हुए क्लास को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कल 90 क्वेश्चन हो चुके थे, उसके आगे के क्वेश्चन हैं। मिल्टन सिंगर एवं मैकिम मैरियट ने भारतीय ग्रामीण समाज में सामाजिक परिवर्तन का अध्ययन करने के लिए किस अवधारणात्मक ढांचे का प्रयोग किया है? संस्कृतिकरण, पश्चिमीकरण, लघु तथा बृहद परंपरा, संरचनात्मक प्रकार्यात्मक सिद्धांत, नियत विकासीय तथा विषम जातीय प्रारूप। इसमें राइट आंसर क्या होगा? मिल्टन सिंगर एवं मैकी मैरियट ने। मिल्टन सिंगर एवं मैकी मैरियट ने लघु एवं बृहद परंपरा, ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। लघु एवं बृहद परंपरा की अवधारणा सर्वप्रथम रॉबर्ट रेडफील्ड ने मैक्सिको के गांव का अध्ययन करके दिया था। इससे प्रभावित होकर मिल्टन एवं मिल्टन सिंगर एवं मैकी मैरियट ने इस अवधारणा को भारतीय गांव में लागू किया था। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सदरलैंड ने अपनी कृति प्रिंसिपल ऑफ क्रिमिनोलॉजी में निम्नलिखित में से अपराधियों के किन प्रकारों की विवेचना की है? निम्न वर्ग के अपराधी, श्वेत वसन अपराधी, व्यावसायिक अपराधी, आर्थिक अपराधी, राजनैतिक अपराधी। एक और दो, तीन और चार, दो और चार, तीन, चार और पाँच। इसमें राइट आंसर क्या होगा? सदरलैंड ने अपनी पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ क्रिमिनोलॉजी में अपराधियों के किन प्रकारों की विवेचना की है? प्रिंसिपल ऑफ क्रिमिनोलॉजी ये बुक 1924 में 1924 में आई है। इसमें इन्होंने निम्न वर्ग के अपराधी और श्वेत वसन अपराधी की बात की है। ऑप्शन फर्स्ट और सेकंड, एक और दो, ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक की सहायता से हम भारतीय ग्रामीण की सामाजिक संरचना की पहचान करते हैं? जाति, त्वचा का रंग, व्यवसाय, परिवर्तन का आकार, परिवार का आकार। किस एक की सहायता से हम ग्रामीण भारतीय भारतीय ग्रामीण की सामाजिक संरचना की पहचान करते हैं? भारतीय ग्रामीण समाज के सामाजिक संरचना के अंग में जाति है और भारतीय ग्रामीण संरचना का सामाजिक संरचना की पहचान जाति के आधार पर की जाती है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। जाति के अलावा नातेदारी, परिवार और व्यावसायिक समूह, इन चारों के आधार पर ग्रामीण सामाजिक संरचना की पहचान करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ग्रामीण समाज के परिप्रेक्ष्य में संस्कृतिकरण के स्थान पर अनुष्ठान वृद्धि की अवधारणा को किसने प्रस्तावित किया? Shyamacharan Dubey, Yogesh Atal, V R Chauhan, Yogendra Singh. संस्कृतिकरण के स्थान पर अनुष्ठान वृद्धि की अवधारणा को किसने प्रस्तावित किया? राइट आंसर है इसका ऑप्शन फर्स्ट, श्यामाचरण दुबे ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने कहा है अपराध एक सामान्य प्रघटना है? Lowell J Carr, David Abraham Sim, Cohen, Emile Durkheim. अपराध एक सामान्य प्रघटना है। अपराध को एक सामान्य प्रघटना इमाइल दुर्खीम ने माना है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपराधिक व्यवहार की व्याख्या करने के लिए भूमिका सिद्धांत एवं स्व के सिद्धांत को प्रतिपादित किया है। मर्टन, सदरलैंड, शाह एवं मैके मीड।
अपराधी व्यवहार की व्याख्या के लिए भूमिका सिद्धांत एवं स्व के सिद्धांत को मीड ने दिया है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्यूपेशनल क्राइम की अवधारणा को किसने प्रस्तुत किया? गुरविस, सदरलैंड, बिकमैन, उपर्युक्त सभी। ऑक्यूपेशनल क्राइम की अवधारणा किसने प्रस्तुत की? सदरलैंड ने अपनी पुस्तक प्रिंसिपल ऑफ क्रिमिनोलॉजी में ऑक्यूपेशनल क्राइम की अवधारणा दी है। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अनुसार लड़कों के लिए विवाह की न्यूनतम आयु क्या है? इक्कीस वर्ष, पच्चीस वर्ष, अठारह वर्ष, बीस वर्ष। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अनुसार वर एवं वधू की आयु क्रमशः इक्कीस वर्ष और अठारह वर्ष है। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। लड़कों के लिए इक्कीस वर्ष है और लड़कियों के लिए अठारह वर्ष है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू विवाह नियम 1955 के अनुसार एक पत्नी तलाक ले सकती है यदि उसका पति उसे कभी कभी मारता पीटता हो, उससे बातचीत न करता हो, पर स्त्री गमन का दोषी हो, घर से लगातार बाहर रहता हो। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अनुसार एक पत्नी तलाक ले सकती है यदि उसका पति पर स्त्री गमन का दोषी हो। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने हिंदू विवाह के बहिर्विवाह नियम को प्रभावित किया है? विशेष विवाह नियम उन्नीस सौ चौवन, हिंदू विवाह नियम उन्नीस सौ पचपन, विधवा पुनर्विवाह नियम उन्नीस सौ छप्पन, बाल विवाह निरोधक अधिनियम उन्नीस सौ उनतीस। इसमें राइट आंसर क्या होगा? किस अधिनियम ने हिंदू विवाह के बहिर्विवाह नियम को प्रभावित किया है? राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू विवाह के उद्देश्यों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? रति प्रजा धर्म, प्रजा धर्म रति, धर्म रति प्रजा, धर्म प्रजा रति। हिंदू विवाह के उद्देश्यों के संदर्भ में कौन सा क्रम सही है?
हिंदू विवाह को एक संस्कार माना जाता है जिसके तीन मुख्य उद्देश्य हैं। पहला है धर्म, दूसरा है प्रजा और तीसरा है रति। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम वधू को निर्धारित धन को दिया जाना कहलाता है दहेज, मेहर, मुआवजा, वधू मूल्य। मुस्लिम विवाह में निर्धारित धन को दिया जाना मेहर कहलाता है। Option second right answer. Next question सुमेलित करना है, सुमेलित कीजिए। Human society, the structure of society, mind self and society, human nature and social order. दो एक चार तीन, एक दो तीन चार, एक दो चार तीन, दो एक तीन चार। राइट आंसर इसमें क्या होगा? ह्यूमन सोसाइटी ये बुक किंग्सले डेविस की है। और द स्ट्रक्चर ऑफ सोसाइटी ये बुक है मेरियन जे लेवी की। माइंड सेल्फ एंड सोसाइटी ये बुक है मीड की। Human nature and social order ये बुक है चार्ल्स कूले की। दो एक चार तीन, दो एक चार तीन, option first right answer. Human society Kingsley Davis, the structure of society Marion J Levy, mind self and society George Herbert Mead, human nature and social order Charles Cooley. Option first right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन मैरिज पुस्तक किसने लिखी है? Westermarck, Kapadia, Irawati Karve, Kingsley Davis. History of human marriage ये बुक किसने लिखी है? हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन मैरिज ये बुक लिखी है वेस्टरमार्क ने। ऑप्शन फर्स्ट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा गलत है? कौन सा गलत कथन है? सामाजिक संगठन सामाजिक नियंत्रण पैदा करता है, समाजीकरण सामाजिक नियंत्रण उत्पन्न करता है, सामाजिक संरचना सामाजिक नियंत्रण उत्पन्न करती है, सामाजिक अलगाव सामाजिक नियंत्रण को दृढ़ता प्रदान करता है। इसमें राइट आंसर क्या होगा?
सामाजिक नियंत्रण के प्रमुख साधनों में परिवार, प्राथमिक समूह, लोक रीतियाँ, धर्म, नैतिकता, प्रथा, नेतृत्व, कानून, राज्य, जनसंचार, शिक्षा। तो गलत कथन इसमें है ऑप्शन फोर। सामाजिक अलगाव। सामाजिक अलगाव ये नियंत्रण को दृढ़ता देता है, ये ऑप्शन गलत है। जहाँ पर सामाजिक अलगाव होगा वहाँ नियंत्रण नहीं होगा। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रकारों में से सामाजिक नियंत्रण की स्थापना हेतु कानून द्वारा कौन सा एक नहीं किया जाता है? लोगों में समानता की चेतना विकसित करना, समाज में नियोजित परिवर्तन लाना, समाज में विरोधी कार्यों के लिए दंड का प्रावधान करना, विवादों का समाधान करना। राइट आंसर इसमें क्या होगा? निम्नलिखित प्रकारों में से सामाजिक नियंत्रण की स्थापना हेतु कानून द्वारा कौन सा एक नहीं किया जाता है? तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन सेकंड, समाज में नियोजित परिवर्तन लाना, ये कानून द्वारा नहीं किया जाता। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जागीरदार व्यवस्था की विशेषता है उत्तर औद्योगिक यूरोपीय समाज की, सामंतवादी यूरोपीय समाज की, प्राचीन भारतीय समाज की, प्राचीन मिस्र के समाज की। जागीरदारी व्यवस्था के समाज की विशेषता है। तो राइट आंसर है इसका ऑप्शन सेकंड, सामंतवादी यूरोपीय समाज की विशेषता है। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन ट्रेडिशन पुस्तक किसने लिखी है? M N Srinivas, M S Gore, Yogendra Singh, M S A Rao. Modernisation of Indian tradition, right answer क्या होगा? मॉडर्नाइजेशन ऑफ इंडियन ट्रेडिशन ये बुक लिखी है योगेंद्र सिंह ने। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विचारकों में से किसने यह स्वीकार नहीं किया है कि राज्य एक नीतिपरक उद्देश्य होता है? लॉस्की, गांधी, अरस्तु, मार्क्स। किसने यह स्वीकार नहीं किया है कि राज्य का एक नीतिपरक उद्देश्य होता है?
कार्ल मार्क्स ने ये नहीं स्वीकार किया है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। कार्ल मार्क्स राज्य को नहीं स्वीकार करते हैं। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन सुमेलित करना है। The Bihar Harijan act, the Bombay Harijan act, the East Punjab act, अस्पृश्यता निवारण एक्ट। एक दो तीन चार, दो एक तीन चार, तीन चार एक दो, एक तीन चार दो। इसमें राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है द बिहार हरिजन एक्ट, ये उन्नीस सौ उनचास में आया था। द बॉम्बे हरिजन एक्ट ये उन्नीस सौ सैंतालीस में आया था। और द ईस्ट पंजाब एक्ट ये उन्नीस सौ अड़तालीस में, और अस्पृश्यता निवारण एक्ट ये उन्नीस सौ पचपन में। बिहार हरिजन एक्ट उन्नीस सौ उनचास में, बॉम्बे हरिजन एक्ट उन्नीस सौ सैंतालीस में, ईस्ट पंजाब एक्ट उन्नीस सौ अड़तालीस में, अस्पृश्यता निवारण एक्ट उन्नीस सौ पचपन में। राइट आंसर है दो एक तीन चार, ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित विशेषताओं में से कौन सी पूर्व औद्योगिक समाज से संबंधित है? हथौड़े का प्रयोग, उपभोग के लिए उत्पादन, द्वितीयक संबंधों का प्रभुत्व, लाभ के लिए उत्पादन, कृत्रिम शक्ति का प्रयोग। ऑप्शन दिया गया है एक दो तीन चार, एक दो तीन, तीन चार पाँच। इसमें राइट आंसर क्या होगा? पूर्व औद्योगिक समाज के बारे में पूछा है, संबंधित है इसमें हथौड़े का प्रयोग और उपभोग के लिए उत्पादन, एक और दो। Option first, option first right answer है। और द्वितीयक संबंधों का प्रभुत्व, लाभ के लिए उत्पादन, कृत्रिम शक्ति का प्रयोग, ये सब जो है औद्योगिक समाज की विशेषताएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिताक्षरा एवं दाय भाग है वर्ण व्यवस्था से संबंधित चिंतन के दो संप्रदाय, ग्रामीण भारत की फसल के दो त्योहार, पितृवंशी हिंदुओं के उत्तराधिकार एवं दाय प्राप्त के संबंध में कानून के मुख्य दो संप्रदाय, वैदिक युग के दो दार्शनिक। मिताक्षरा एवं दाय भाग है।
मिताक्षरा एवं दाय भाग पितृवंशी हिंदुओं के उत्तराधिकार एवं दाय प्राप्त के संबंध में कानून के दो संप्रदाय हैं। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्ल मार्क्स के कथनानुसार वर्ग संघर्ष में किन दो वर्गों के बीच संघर्ष होता है? पूंजीपति एवं सर्वहारा के बीच, शासक एवं शासित के बीच, शिक्षित एवं अशिक्षित के बीच, मालिक एवं मजदूर के बीच। राइट आंसर इसमें क्या होगा? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सेकंड, शासक एवं शासित के बीच। तो इसमें किसी विशेष युग के बारे में नहीं पूछा है। अगर इसमें पूछा होता है कि मार्क्स के कथनानुसार पूंजीवादी समाज में किन दो वर्गों के बीच संघर्ष होता है तो पूंजीपति एवं सर्वहारा हो जाता है, लेकिन इसमें किसी विशेष युग की बात नहीं कही गई है, तो इसका राइट आंसर होगा शासक एवं शासित के बीच। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूंजी वह धन है जिसका उपयोग श्रमिकों का शोषण करने के लिए किया जाता है। यह कथन किसका है? Max Weber, Max Muller, Karl Marx, MacIver. पूंजी वह धन है जो श्रमिकों का शोषण करने के लिए उपयोग में लाया जाता है। तो इसका राइट आंसर है option third, Karl Marx. Karl Marx के अनुसार पूंजी वह धन है जो कि श्रमिकों का शोषण करने के लिए उपयोग में लाया जाता है और इस शोषण से ही वर्ग संघर्ष का बीजारोपण हो सकता है। Option third right answer. Next question है, औद्योगिक संघर्ष निम्न में से किस प्रकार का संघर्ष है? सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक, संस्थागत। औद्योगिक संघर्ष ये किस प्रकार का संघर्ष है? डेहरेनडॉर्फ के अनुसार औद्योगिक संघर्ष संस्थागत हो गया है जो कि किसी विशेष संस्थात्मक संदर्भ में लागू होता है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैकाइवर के सामाजिक प्रवरण के कार्यों में कौन सा नहीं है? प्रत्यक्ष सामाजिक प्रवरण, अप्रत्यक्ष सामाजिक प्रवरण, सैनिक सामाजिक प्रवरण, उपर्युक्त में से कोई नहीं। राइट आंसर क्या होगा इसमें? मैकाइवर के अनुसार तो मैकाइवर के अनुसार प्रत्यक्ष सामाजिक प्रवरण है, अप्रत्यक्ष सामाजिक प्रवरण है, ये सैनिक की बात उन्होंने नहीं की है। ऑप्शन थर्ड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्म जनमानस के लिए अफीम है, यह कथन किसका है? Hegel, Lenin, Karl Marx, Max Weber. धर्म जनमानस के लिए अफीम है, राइट आंसर क्या होगा? धर्म जनमानस के लिए अफीम है, ये कथन है कार्ल मार्क्स का। ऑप्शन सेकंड राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्ता का असमान वितरण वर्ग निर्माण और वर्ग संघर्ष के लिए उत्तरदायी है, यह किसने कहा है? Coser, Dahrendorf, Marx, Mills. सत्ता का असमान वितरण, डेहरेनडॉर्फ के अनुसार सत्ता का विभिन्न रूप में वितरण अनिवार्यतः व्यवस्थित सामाजिक संघर्ष का निर्धारक कारक है। राइट आंसर है option second Dahrendorf. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? संस्कृत मानव को मूल्य एवं आदर्श प्रदान करती है, संस्कृत मानव व्यवहारों में समरूपता लाती है, संस्कृत समाजीकरण में योग देती है, संस्कृत सामाजिक नियंत्रण में बाधा डालती है। इसमें राइट क्या होगा? संस्कृत के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो संस्कृत मानव को मूल्य एवं आदर्श प्रदान करती है, ये सही है। संस्कृत मानव व्यवहारों में समरूपता लाती है, ये भी सही है। संस्कृत समाजीकरण में योग देती है, ये भी सही है। और संस्कृत सामाजिक नियंत्रण में बाधा डालती है, ये ऑप्शन गलत है। ऑप्शन फोर राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1977 में जनता पार्टी सरकार द्वारा अपने चुनाव घोषणा पत्र में आरक्षण देने संबंधित वादे के अनुरूप पिछड़े वर्गों के लिए जिस आयोग का गठन किया गया था उसके अध्यक्ष कौन थे? Ashok Mehta, L M Singhvi, B P Mandal, Ashok Chandra. सन 1977 में जनता पार्टी सरकार द्वारा अपने चुनाव घोषणा पत्र में आरक्षण देने संबंधित वादे के अनुरूप पिछड़े वर्गों के लिए जिस आयोग का गठन किया गया था उसके अध्यक्ष कौन थे? उसके अध्यक्ष थे BP Mandal. Option third right answer है। तो आज की क्लास बस यहीं तक। आई होप आप सबको ये क्लास पसंद आई होगी। क्लास पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और लोगों तक इस चैनल को शेयर कर दीजिए। और क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.